साथियों, जेएमएम के सहयोग से चलने वाली सरकार जब दिल्ली में भी थी और झारखंड में भी थी, तब इनकी सर्वोच्च प्राथमिकता क्या थी? आपको भी जान करके उनके प्रति गुस्सा आता होगा। उनकी प्राथमिकता थी अपने लिए बड़े बड़े आलीशान महल जैसे घर बनाए, मॉल और सरकारी धन की लूट की। इन लोगों ने गांव वालों को झोपड़ी में रखा और शहरों में झुग्गियों को विस्तार दिया। एक तरफ बड़ी बड़ी बहुमंजिला इमारतें बनी, कॉलोनियां बनी, उसके पीछे उन कॉलोनियों में बसने वाले श्रमिकों के लिए, सेवा कार्य करने वालों के लिए मकान बनाने की उनको फुर्सत नहीं थी, झुग्गियों में जीने के लिए मजबूर कर दिया। इन झुग्गियों में जीवन की मूलभूत सुविधाएं तक नहीं दी गई, जिसके चलते गंदगी, बीमारी, अशिक्षा, यही सब फलता फूलता रहा। ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी जब शहरों में स्थिति में रहने वाले गरीब परिवारों की पहली बार सुध ली गई, उनके लिए घरों के निर्माण की योजना शुरू की गई। लेकिन जैसे ही कांग्रेस की सरकार फिर केंद्र और झारखंड में आए, इनके गठबंधन की सरकार बनी, गरीबों के घर की योजनाओं का पैसा लूटने का दौर शुरू हो गया। भाई और बहनों, जरा याद कीजिए, यही झारखंड में 2014 से पहले आवास योजनाओं को लेकर कैसे कैसे घोटालों की खबरें आती थी। ग्राम प्रधान, पंचायत सेवक और बिचौलियों का गठजोड़ ऐसा था कि गरीबों के ज्यादातर घर कागज पर ही बनते थे। पंचायतों में लिस्ट से नाम हटाने और जोड़ने का खेल चलता था। घर की अर्जी आगे बढ़वाने के लिए गरीब के हजारों रुपए खर्च हो जाते थे। साथियों, ये गोरख धंधा सिर्फ मकान तक ही सीमित नहीं था। गैस कनेक्शन के लिए, राशन कार्ड बनाने के लिए, बच्चों को स्कॉलरशिप के लिए, बुजुर्गों को पेंशन के लिए, सब जगह पे कांग्रेस, आरजेडी और उसके साथियों के शासन में लूटना यही बराबर चलता था। साथियों, अपने 5 साल के शासन में, अपनी स्थिर सरकार में भाजपा ने भ्रष्टाचार बढ़ाने वाले नेटवर्क को तोड़ने का काम किया है। अब प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो घर बन रहे हैं उनके लिए किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है। सरकार समय समय पर जो आर्थिक सामाजिक जनगणना करती है उसके आधार पर लाभार्थी पहले ही तय हो चुके हैं। इसी सूची के आधार पर झारखंड में 10 लाख से अधिक घर गरीबों के बन चुके हैं और करीब 8 लाख घरों पर तेजी से काम चल रहा है। Bokaro के भाइयों बहनों, जरा 2014 के चुनाव में क्या भाषण होते थे याद करिए। 2014 के पहले स्थिति ये थी, तब यहां के मुख्यमंत्री अपने भाषणों में झारखंड की जनता को वादा करते थे कि अगर उनकी सरकार दोबारा बनेगी तो वे 30,000 घर बनाएंगे। कितने? 30,000। कितने? कितने? 30,000। उनका 2014 में वादा था 30,000। आज जब हमारी सरकार आपने बना दी, आज 2019 में जब मैं आपको बात कर रहा हूं, हमने 5 साल में 10 लाख बना दिए। 10 लाख। कितने बनाए? कितने बनाए? कितने बनाए? अब बताइए कहां 30,000 और कहां 10 लाख। इतना तेज काम तभी हो सकता है जब केंद्र और राज्य में डबल इंजन की सरकार हो, एक ही लक्ष्य लेकर चलने वाली सरकारें हो। साथियों, अब जो घर बन रहे हैं वो भी पहले की तरफ सिर्फ चार दीवारें नहीं है। पहले सरकार ने जैसा तय किया वैसा ही घर बनता था, लेकिन हमारी सरकार के दौरान अब घर का मालिक और उसमें से खासकर हमारी माताएं बहनें जो डिजाइन तय करेगी वैसा घर बनेगा, वो चाहता है वैसा घर बनेगा।
सरकार उसके खाते में सीधे पैसा जमा करती है, बीच में कोई बिचौलिया नहीं, कोई कटकी कंपनी नहीं। आज प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मिल रहे घरों में सिर्फ चार दीवारें नहीं, गैस का कनेक्शन, बिजली का कनेक्शन, दूधिया रोशनी वाले एलईडी बल्ब, टॉयलेट, सब कुछ साथ में मिलता है। अलग से उनके लिए भाग दौड़ करने की जरूरत नहीं है।